एक हफ़ते से रुकी इसराइल और हमास के जंग फिर से शुरू हो चुकी और ऐसी शुरू हुई है कि 24 घंटे से भी कम वक्त में गाजा में मौत का सैकड़ा पार हो चुका है एक हफ़ते से चल रही सीस फायर खत्म होते ही इसराइल ने गाजा पर ऐसे अंधा दुन्द हमले चालू कर दिये कि गाजा रहम की भीक मांग रहा है साथ दिन के सन्नाटे के बाद इसराइल के हमलों ने गाजा को चीर डाला एक हफ़ते बाद इसराइल की चुपे जब टूटी तो गाजा पंटी चीर खुटी है साथ दिन के सीजपायर के बाद इसराइल के अंदर सोया शेर जब जागा तो हमास के लड़ाकों को जयान बचाने के लिए ना आसमान मिला ना जमी इसराइल के लड़ाकों विमानों ने आसमान से बमों की ऐसी बारिश की है कि हमास के लड़ाकों पर मौत बरस पड़ी है मगर इस्राइल ने हमास के लड़ाकों के भागने के लिए जमीन भी नहीं छोड़ी है क्योंकि इस्राइल की तोपों से निकले गोले हमास के ठिकानों पर फट पड़े साथ दिन बाद सुबा साथ बजे इस्राइल और हमास के बीच सीज फायर खत्म हुआ और उसके खत्म होने के आदे गंटे बाद ही इसराइल ने आल आउट वार शुरू करने का एलान कर दिया इसराइल के प्रधान मंत्री बन्यमिन नेतन याहू सीजफायर के पहले दिन से सीना ठोक कर कह रहे थे के सीजफायर का मतलब जंग का इंड नहीं है जंग पूरी तरह से जारी है और तब तक जारी रहेगी जब तक हमास का हर लड़ाका मौत के घाट नहीं उतार दिया जाता यानि इसराइल ने जो कहा वो करके दिखा दिया साथ दिन बाद उसने schools बॉत तांडव शूरू किया है जो गाज़ा में हमास के चीफ याहिया सिन्वार को सीना गोलियों से च्छली करने के बाद ही रुकेगा इसराइल का दावा है कि याहिया सिन्वार साट अक्टूबर के हमले का मास्ट माइंड है और माना जा रहा है कि याहिया सिन्वार इस भीशन युद में भी गाजा में ही मौजूद है इसराइल याहिया सिन्वार तक कैसे पहुँचेगा उसे किस तरह अपने जाल में फसाएगा उसके इस प्लैन से भी आज परदा उठाएंगे लेकिन उस से पहली ये जान लीजीए कि याहिया सिन्वार के गिरेबां पर हाट डालने से पहले इसराइल ने अपने हमलों का जो ट्रेलर दिखाया है उसमें हमास के लड़ा के कीडे मकौणों की तरह मारे जा रहे हैं सीजफायर खत्म होते ही इसराइल ने एक एक दिन की अपनी खामोशी का हिसाब बराबर करना शुरू कर दिया है उसने बीते साथ दिन की अपनी सारी भडास निकालनी शुरू कर दी है इसराइल की वार का पार्ट टू इतना भायानक है कि 24 घंटे से भी कम वक्त में गाजा में लाशों का अंबार लग गया है हर बल मरने वालों का अंकड़ा बढ़ता जा रहा है काजा के आसमान में इसराइल के वाइटर जेट मंडरा रहे है तो जमीन पर उसके टैंक अपना शिकार ढूंड रहे है इसराइल की सेना और हमास के लड़ाकों के बीच भयानक गन फाइट भी चल रही है गाजा के उत्तर में जबालिया रिफ्यूजी कैम्प से लेकर मद्धे तक मद्धे से लेकर दक्षन में खान यूनिस्ता यहां तक कि मिस्र की सीमा के पास रफ़ा शेहर तक गाजा में हर तरफ इसराइल बम और गोले गिरा रहा है लेकिन इस्राइल ने सबसे बड़ा हमला किया है दक्षनी गाजा पर गाजा के उस दक्षनी हिस्से पर जो कि बाकी इलाकों के मुकाबले महफूस माना जा रहा था क्योंकि इस्राइल ने गाजा के लोगों को वही पनाह लेने की सलाह दी थी मगर इस्राइल अब गाजा पर रत्ती भर रह्म दिखाने को तैयार नहीं इस्राइल बेधड़ाग दक्षणी गाजा पर वार कर रहा है और उसकी सेना ने दक्षणी गाजा के खान यूनिस शेहर को खाली करने का फर्मान सुना दिया है खबर है कि इस्राइल की सेना ने खान यूनिस में पर्चे गिरा कर लोगों को वहां से रफवा की तरफ रुक करने को कहा है मगर इसराइल खान यूनिस के साथ रफवा पर भी हमले कर रहा है यानि गाजा में हर तरफ मौत खड़ी है और खासतोर पर वहां का खान यूनिस शेहर कबरिस्तान बनने वाला है खान यूनिस दक्षनी गाजा का सबसे बड़ा और सबसे एहम शेहर है खान यूनेश शेहर इस्राइल के हिट लिस्ट में है क्योंकि खान यूनेश शेहर को याहिया सिन्वार का गड़ माना जाता है कहा जा रहा है कि हमास का खुखार नेता याहिया सिन्वार खान यूनेश शेहर में ही छिपा बैठा है इस्राइल के प्रधान मंत्रे बेन्यमिन नेतन याहू के तेवर को देखकर रक्षा विशेशक के पहले ही कयास लगा रहे थे कि सीजफायर के बाद जब इस्राइल दुबारा जंग शुरू करेगा तो उसके निशाने पर दक्षणी गाजा ही होगा क्योंकि इस्राइल ने अपने युद्ध की शुरुआत उत्तरी गाजा से की थी और जंग के पहले पचास दिनों में वो हमले पर हमले करके उत्तरी गाजा को बरी तरह तबाख कर चुका है हमास के लड़ाके दक्षणी गाजा में पनाह लिये हुए हैं और इस्राइल की मोस्ट वांटेड लिस्ट में टागिट नमबर वन यहिया सिन्वार के भी दक्षणी गाजा के खान युने शेहर में हुनी की खबर है ऐसे में माना जा रहा है कि इस बार जब इस्राइल ने हमले शुरू किये हैं तो यहिया सिन्वार की उलटी गिनती शुरू हो चुकी है इसराइल यहिया सिन्वार को चलता फिरता मुर्दा बताता है मगर अब उसका प्लैन सिन्वार को सीधे कबर में पहुंचाने का है अगर इस बार इसराइल ने किल सिन्वार प्लैन को हरी जंडी दे दी तो बीके 12 साल से इसराइल अपने जस्ट दुश्मन को ठिकाने नहीं लगा पाया अब उसके रास्ते का वो रोड़ा हमेशा हमेशा के लिए हट जाएगा हाला कि इसराइल की मीडिया की खबर कहती है कि सिन्वार को जिन्दा रखने वाले खुद नेतन याहू ही है एक मीडिया रिपोर्ट के मताबिक इसराइल की सुरक्षा अधिकारी नेतन याहू के सामने 2011 से लेकर अब तक एक या दो नहीं बलकि कमस कम छे बार सिन्वार की हत्या का प्लान पेश कर चुके हैं मगर नेतन याहू ने हर बार सिन्वार को मौत के घाट उतारने की प्लान को रद कर दिया मगर अब नेतन याहू के तेवर बदले हुए हैं इसराइल आरोप लगा रहा है कि अपनी मौत को नियोता देने वाला हमास खुद है क्योंकि ताजा जंग की शुरुवात हमास की तरफ से ही हुई उसने सीजफायर के दोरान गाजा से इसराइल पर रॉकट दागे और तो और जिस येरुशलम शेहर को इसराइल अपनी राजधानी बताता है वहाँ भी हमास ने अपने दो लड़ा के भेज कर दिन दहाडे सरयाम कतलयाम करा दिया इसलिए गाजा पर हमला शुरू करते ही नेतन याहू ने फिर दोहराया है कि अब इसराइल गाजा से तब ही निकलेगा जब हमास का वजूद मिट्टी में मिल जाएगा लेकिन इसराइल के हमलों का हमास पर रति भरका असर नहीं पड़ा है क्योंकि हमास ने भी अपने देवर दिखा दिये हैं उस ने भी दो टू कहा दिया है कि आब इसराइल जग जीत कर दिखा दे जो वो गाज़ा पर हमले करकर के पिछले 50 दिनों में हासिल नहीं कर पाया, उसे वो अब भी हासिल नहीं कर पाएगा जादे CRPF के दो जवान खायल बताए जा रहे हैं, बार्शू उठाना चेत्र की ये घटना इस वक्त हम आपको बता रहे हैं, नकसलियों की कायराना कर्दूत लगातार सामने आती रहती है और जंतेवारा से एक और तस्वीर हमें यहाँ पर देखने को वली है, जंतेवारा की के दोरान गेव स्कोट हुआ है, CRPF के दो जवान खायल बताए जा रहे हैं, तो बॉखलाहट नकसलियों की साफ़त और से नजर आती हैं और आई दर ये कायराना कर्दूत नकसलियों करते हैं अंबिकापूर से खबर की बात करते हैं, जहाँ पर तेज रफ्तार कार ने स्कूटी को टकर मार दी, हाथसे में स्कूटी सवार घायल बताए जा रहे हैं सोशल मीडिया पर आप वीडियो भी वाइरल होने लगा है, ये पूरा मामला तो इस वाली पूनाच्छेत्र के महा माया रोट का बताया जा रहा है फिलाल मामले की जाँच में पूरे स्टी होई है, तस्वीरे आपको दिखा देते हैं, अमबिकापूर की ये तस्वीरे हैं, जहाँ पर तेज रफ्तार कार ने स्कूटी सवार को टकर मार दी और पूरी तरह से कोने में जाकर के स्कूटी सवार गिरा, पूरी स्कूटी चोर कैद हुए हैं एक घंटे तक चोरी होती रही और सुरक्षा को लेकर अब सवाल उठने होगी है फिंगेश्पर थाना चेत्र के बेलर धान खरीदी वही है ये चोरी होई है मामले की जाच में फिंगेश्पर पोलिस जोटी होई है करियावर्द के दस्वीरे धान खरीदी केंट रगी है तस्वीरे आप इसे वक्त देख रहे हैं तो चाहतीसगर सीम भुपेश बगेल ने ओलाइन बैटिंग के अवध कारोबार से जुड़े प्लैट्फोर्म पर प्रतिवन लगाने को लेकर पीम मोदी को पत्र लिखा है सोशल मीडिया पर इसकी जानकारी देटी हुए उन्होंने लिखा कि मानलीय प्रधानवंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी को पत्र लिखकर ओनलाइन बैटिंग के अवैध कारोबार से जुड़े प्लैट्फोर्म वैब, MPK, टेलिग्राम, इंस्टाग्राम, यूरल, इत्यादी पर पूनता प्रतिवन लगाई जाने ये बाग की है, विकत समय में ऑनलाइन बैटिंग, गेमिंग के माध्यम से अवैध जुआ और सटा करोबार का देश व्यापी वस्तार हुआ है, और इसके संचालक एवं स्वामी विदेशों से उख्त अवैध करोबार का संचालन करते आ रहे हैं, ये ट्वीट किया गया, स ये अब उपीश बैटिंग वारहा, बोपाल की बात करेंगे, जहां कल मदगर्ना के तैयारी जोरो शोरो से चल रही है, कल के मत करना की तैयारी चुनावी धुरंदरों की माने तो इस बार के मत करना रोचक हो सकती है बीजिपी और कॉंग्रस पूरी तरह से तैयार है सीम शिवराज, वीडी शर्मा, पीसी, सी चीफ कमलात, दिगवजे सिंग, मोचा संभाले हुए है हर परस्थिती के लिए राजुनेतिक दलों का प्लान तैयार है आएए जानते हैं तैयारियां किस स्थर पर चल रही है चुनाव के परिणाम आने में बस 24 घंटे बाकी रहे गए हैं कमिशन के साथ कॉंग्रेस और बीजे पी दोनों दल भी पूरी तरह से तैयार है क्योंकि जिस तरह के चुनावी रुजहान अब तक सामने आए पूल सामने आए बीजे पी और कॉंग्रेस के बीच लगातार अच्छी फाइड जो है सेंट्रल की जो एजेंसियां हैं वो भी तैनात की गई है ताकि पूरी मतगलना के दोरान जो शांती विवस्ता है वो कायम रहे वो बनी रहे कहीं पे भी किसी तरह से अशांती और अफवाएं ना फैले सब के बीच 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 पी और कॉंग्रेस के दिगच नेता प्रदेश कारेले में मौजूद रहेंगे जहां पर वार्रूम्स जो है उन्हें इस्थापित किया गया है पी-सी-सी चीफ कमलनाथ दिगविजे सिंग अरोनियादाओ जैसे तमाम बड़े नेता कॉंग्रेस के लिए मोर्चा समाले हुए नजर आएंगे सुरेश भचोरी भी वहां मौजूद रहेंगे तो वहीं बीजेपी के गर बात करें तो मुख्यमंत्री शिवरासिंग चोहान प्रदेश अद्यक्ष वीडिश शर्मा शंगटन महामंत्री समिद अन्यनेता जो है वो प्रदेश कारेले में वार्रूम में मौजूद रहेंगे और पल पल का जो अपडेट है तमाम विदानसभा छेतरों से लेचे हुए नजर आएंगे बीजेपी कॉंगरेट दोनों इदलों ने अपने प्लान भी भी तयार कर रखे हुए हैं परिणावों के अनुसार उनको भी कही ना कहीं इंप्लिमेंट किया जा सकता है तो कही ना ना होगा कि मद्पदेश में इस बार किसकी सरकार बंती है तो बेसबरी से जनता से लेकर राजनेतिक दलों को प्रत्याशियों को इंतिजार है तो सिर्फ इस बात का कि कल के एतिहासिक दिन जनता ने अपना सरताज किसे चुना है महिलाओं की जो बंपर वोटिंग हुई है वो किसके साथ इस बार गई है और कॉंग्रेस आदिवासियों के महंगाई के ब्रस्टचार के मुद्दे को भुनाने में कितनी सफल हुई है वीडियो जनलिस अजय तवर के साथ युजेटीन क्ले बोपाल से वासु चौरे बीजेपी राश्ट्रिय अध्याक्ष्र जेपी नड़ा का आज जन्मदन है आज वो मुरैना के शनिश्चरा धाम पहुचे और शनी मंदर में पूजा अर्चना की प्रवारी की आत्रा थी आज उनका शुब जनम दिन है अज जनम दिन हम सब के बीच में मना रहे हैं हम आवाम के बीच में मना रहे हैं साधरार कारिकर्ता के साथ मना रहे हैं अधिक्रदी पोल आने के बाद में सवाल खोड़े कर रहे हैं यह वेक्सीन पर सवाल खड़े कर देती हैं abundance त至ба करें पर दिखां कि अध्यक्षिकषप काम नाए उन्होंने अपने संगठनात मख कोशल से बहुत अच्छी वभाव ने उन्हें काई लोगों का चहिता बना दिया मैंने उन्हें पिछले कई देश्यकों से पार्टी के लिए कड़ी महनत करते दिखा उन्होंने खोद को एक बहुत अच्छे विधायक, सांसद और मंत्री के रूप में प्रतिष्ठत किया मैं लोगों के सेवा में उनके लंबे और स्वस्थ जीवन के लिए प्रार्थना करता हूँ जीपी नटा का जन्म दन है और बदाईयों का दौर लगातार जा रही है सीबीच सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्सपर प्रधान मंत्री नरींडर मोधी ने बदाई दी है और शिपकामडाय जन्म दन की दी है और MPCM शिवराज सिंग चोहां ने भी बीज़पी के राश्ट्री अध्यक्ष जेपी नटा को जन्म दन की बदाई दी सोशल मीडिया एक्सपर उन्होंने लिखा कि भारत के जन्म दापार्टी के करोडों कारेकरताओं के प्रियना स्तरोत राश्ट्र एवन समाज के उत्थान के लिए यही काम ना करता है अध्यक्ष जेपी नटा से मिलकर उन्होंने जन्म दन की बदाई दी इस वक्त आपको देखा रहे हैं जेपी नटा से मिलाकात करके अध्यक्ष ग्रिमंत्री नरुत्र मिश्रा ने बदाई दी उन्हें उनके जन्म दवस्त की अलगल अखतर से शपकामना का दावर लकातार जा रही है पुदान मंत्री ने भी शपकामना दी तो वही केंद्रे ग्रमंत्री ने भी और ग्रमंत्री नरुत्र मिश्रा ने बदाई दी और रस्ट मुलाकात करें बदाई दी यह तर्ष्पीरिया आपके साब्रें और आइए अब खबरें देखें कुछ खबरें सूपर फास्ट अंडास्ट में